Hello friend, welcome to my channel. आज देखिए फ्रेंड्स, मैं आप लोग के लिए बहुत ही खूबसूरत ये बेबी कैप के डिज़ाइन लेकर आई हूँ। आप इस डिज़ाइन को किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। आप इस डिज़ाइन को woollen blouse, baby socks, baby के लिए जैकेट या फ्रॉक, किसी पे अपने लिए कार्डिगन बना रहे हैं उस पे भी डाल सकते हैं। सिर्फ ये जेंट्स स्वेटर में नहीं पड़ेगा और आप बच्चों के स्वेटर में और अपने स्वेटर में या बच्चों के लिए कैप बना रहे हैं उस पर भी अच्छे से इसको डाल सकते हैं। इसको देखिए मैंने दो कलर में बनाया हुआ है, बैंगनी कलर और पीला यानी पर्पल और येलो कलर में बनाया हुआ है। ये डिज़ाइन फ्रेंड्स 10 के मल्टीपल बनता है, प्लस 2 एक्स्ट्रा करेंगे, यानी 10 के हिसाब से ये फंदे आपने डालने हैं और 2 फंदा उसमें ज़्यादा करेंगे। अगर आप 70 फंदे डाल रहे हैं तो 2 फंदे ज़्यादा करेंगे, 72 करेंगे, ठीक है। 10 के मल्टीपल फंदे प्लस 2 आपने एक्स्ट्रा कर लेना है बस, और कोई भी इसमें झंझट नहीं है। तो देखिए पीछे की साइड से ऐसे, और 10 के हिसाब से ये मैंने फंदे डाले हैं प्लस 2, और 10 सिलाइयों की ये बॉर्डर की बुनाई भी मैंने किया है। ये देखिए इसमें मैंने दोनों साइड से सीधे सीधे बॉर्डर की बुनाई की है। तो ये देखिए कट वाली बॉर्डर है, बहुत ही प्यारी लग रही है और बहुत इजी है। देखिए देखने में जितनी फ्रंट खूबसूरत है, बनाने में उतना ही इजी है। तो आप लोग ज़रूर इसको ट्राई करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इस बॉर्डर को बनाने के लिए हमने यहाँ पे 80 फंदे डाले हैं। तो इस बॉर्डर को बनाने के लिए आपने 10 के मल्टीपल फंदे लेने हैं, यानी 10 के हिसाब से आपने फंदे रखने हैं। आप अपने प्रोजेक्ट पे जितना भी फंदा रख रहे हैं, लेकिन 10 के हिसाब आप 60 भी ले सकते हैं, 70 ले सकते हैं, 80 ले सकते हैं, 90 ले सकते हैं, 100 ले सकते हैं। ऐसे ही आपने इस बॉर्डर में रखना है फंदे, क्योंकि ये 10 के हिसाब से ही फंदा से डिज़ाइन ये बनता है। अगर एक भी फंदे कम ज़्यादा होंगे तो आपकी डिज़ाइन नहीं बन पाएगी। इतना आप लोग को समझ में आ गया होगा फ्रेंड्स कि इसको हम 10 के हिसाब से फंदे रखेंगे, क्योंकि यहाँ पे 8 प्लस 2, 8 प्लस 2 यानी 8 प्लस 2 यानी 10, 10, 10 फंदे हो गए। तो ये डिज़ाइन हमारी 10 के फंदे, नॉर्मल आप लोग समझ लीजिए कि आपको 10 के हिसाब से ये प्रोजेक्ट में अपने फंदे रखने हैं। अगर आप बच्चे के लिए कुछ भी बना रहे हैं, कैप बना रहे हैं, अगर आप रखना चाहते हैं, छोटे बच्चे का बना रहे हैं तो 70 फंदे रखिए या 60 फंदे रखिए, 80 रखिए, 90 रखिए, 100 रखिए, जितना भी, लेकिन 10 के हिसाब से। ऐसा नहीं रखना है आपने कि आप 65 रखें, 75 रखें या 72 रखें, ऐसे नहीं रखना है, 10 के हिसाब से। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये पर्पल कलर यानी बैंगनी कलर लिया है। हम इसको दो कलर में बनाएंगे। यहाँ पे देखिए ये दो कलर मेरे पास है तो मैं इस दो कलर का बनाऊंगी। आपके पास दो कलर कोई सा भी हो तो आप ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने डबल सिलाई में 80 फंदे डाले हैं, ठीक। अगर आप लोग डबल सिलाई पे फंदा डालना नहीं आता है तो कमेंट करिए, फिर मैं उसकी अलग से वीडियो बना दूंगी। वैसे मैंने बताया है। तो यहाँ पे देखिए जैसे हम नॉर्मल सिंगल सिलाई पे फंदे डालते हैं वैसे डबल सिलाई लेके वैसे ही फंदे डालते हैं। तो इसमें से एक सिलाई हम निकालेंगे। आप कोई से भी सिलाई ऐसे धीरे से खींच के निकाल सकते हैं। ये देखिए ये आराम से निकल जाएगा। तो देखिए हमने एक सिलाई यहाँ से निकाल दी है। अब ये फंदे हमारे लूज हो गए हैं। अब हमने क्या करना है, हम यहाँ पे एक सिलाई बनाएंगे उल्टी उल्टी। देखिए नॉर्मल जैसे हम बनाते हैं फ्रेंड्स वैसे ही सभी फंदे को हम यहाँ पे 80 फंदे लिए हैं तो हम सभी फंदे को उल्टा उल्टा बनाकर कंप्लीट करेंगे। तो बहुत इजी डिज़ाइन है, बहुत ही खूबसूरत ये बॉर्डर बनकर आता है। तो इस बॉर्डर से आप कोई भी प्रोजेक्ट बना सकते हैं। इसको आप वुलन ब्लाउज, कार्डिगन, जैकेट या बेबी के लिए आप कैप भी बना सकते हैं। बस जेंट्स स्वेटर में ये डिज़ाइन नहीं पड़ेगी। और बाकी जितने भी लेडीज़ या बच्चों के प्रोजेक्ट हैं, बच्चों के भी प्रोजेक्ट में, यानी बच्चों के लिए आप स्वेटर बना रहे हैं या तो आप socks बना रहे हैं, कोई भी प्रोजेक्ट बना रहे हैं तो उसमें भी आप आराम से इसको डालिए, बहुत ही प्यारा लगता है फ्रेंड्स। तो चलिए हम सभी फंदे को उल्टा उल्टा बनाकर कंप्लीट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स हमने सभी फंदे को बनाकर हम पीछे की साइड आ गए हैं। पीछे की साइड से ये हमारी डिज़ाइन बनना शुरू होगा। ये देखिए आगे की साइड ऐसे है और ये पीछे की साइड ऐसे है। तो यहीं से हम अब दूसरा कलर लगाएंगे और डिज़ाइन हमारी शुरू हो जाएगी बनना। ठीक, तो अब हमने क्या करना है, देखिए ध्यान से देखिएगा आप लोग। दो फंदे हम उतारेंगे फ्रेंड्स, एक दो, दो फंदे हमने उतारा। अब यहाँ से हम दूसरा कलर अपना जोड़ेंगे। आप चाहें तो पीछे से गांठ भी लगा सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे हम 8 फंदे पीले कलर से बनाएंगे। ध्यान दीजिएगा आप लोग, 10-10 फंदे का मैं बताई हूँ तो 10 फंदे का ही डिजाइन बनेगा। तो यहाँ पे देखिए हम 8 फंदे से पीले कलर को बनाएंगे।
यहाँ पे देखिए एक दो तीन चार, चार फंदे हो गए, पाँच छः सात आठ, आठ फंदे हमने यहाँ पे पीला बन, बना लिया। अब फिर से हमने क्या करना है, दो फंदे उतार लेने हैं ऐसे, ठीक। ध्यान से देखिएगा, बहुत इजी है। आठ फंदे हम दूसरे कलर से बनाएंगे यानी पीले कलर से, सीधा सीधा। देखिए दो दो चार दो छः दो आठ, और दो फंदे हम यहाँ पे ऐसे उतार लेंगे। तो देखिए ये हमारी दस दस फंदों की डिज़ाइन है। देखिए ये eight plus two, eight plus two, तो ऐसे ही दस दस की। अब फिर से हम यहाँ पे आठ फंदे बनाएंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, और दो फंदे हम यहाँ पे उतार लिए, ठीक। फिर से हम यहाँ पे आठ फंदे बनाएंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, फिर से हम यहाँ पे दो फंदे उतारेंगे। ये देखिए, तो ये वाली लाइन हम ऐसे ही कंप्लीट कर लेते हैं फ्रेंड्स। तो चलिए ये वाली लाइन हम ऐसे कंप्लीट करते हैं, फिर पीछे की साइड आते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हम पूरा बना के ये एक लाइन ये डिज़ाइन की हमने कंप्लीट कर ली है बॉर्डर की, वन रो। अब हमने क्या करना है पीछे की साइड से एक चीज़ और फ्रेंड्स मैं बताना भूल गई, दस के हिसाब से आप फंदे रखेंगे, प्लस टू कर लेना है आपने, ठीक है। जैसे आप अस्सी रख रहे हैं तो बयासी, सत्तर रख रहे हैं तो बहत्तर, नब्बे रख रहे हैं तो बानवे, क्योंकि अभी जब मैंने डिज़ाइन बनाया है फ्रेंड्स तो यहाँ पे हमने काउंट किया तो दो फंदे हमारे कम हो रहे थे, तो दो फंदे आपको एक्स्ट्रा रखना है। दस के हिसाब से रखेंगे, प्लस टू फंदे एक्स्ट्रा कर लेना है, ठीक है। इसलिए आपका तब अच्छे से डिज़ाइन। अब पीछे की साइड से हम आ गए हैं, तो पीछे की साइड से हमने क्या करना है, देखिए ध्यान दीजिएगा। ये दो फंदे को हमने ऐसे ही उतार लेना है, इन दोनों फंदे का भी कोई काम नहीं। ऊन को पीछे की साइड ले जाएंगे, आठ फंदे को हम यहाँ पे उल्टा उल्टा बनाएंगे, ठीक, सॉरी सीधा सीधा, पीछे की साइड से भी सीधा सीधा और आगे की साइड से भी सीधा सीधा हमने बनाया था, अब पीछे की साइड से भी हम सीधा सीधा बनाएंगे।
ये देखिए, फिर ऊन को अपनी साइड लाएंगे, इन दोनों फंदे को उतार लेंगे। ऊन को पीछे ले गए, एक ये पीला वाला जितना फंदा है 8 फंदे हैं, तो इन 8 फंदे को हम सीधा सीधा बनाएंगे। ये देखिए, अब ऊन को अपनी साइड, इन दोनों फंदे को ऐसे उतार लेना है स्टिच। फिर ऊन को पीछे ले जाएंगे, <clears throat> यहाँ पे 8 फंदे को हम उल्टा उल्टा बनाएंगे। तो इसको हमने 10 लाइन ऐसे ही रिपीट करना है फ्रेंड्स। हमने 2 फंदे को बस उतारना है और 8 फंदे को बुनना है। यही रिपीट करके हमने इसको 10 लाइन बनानी है आगे पीछे की मिला के। ठीक, अभी आप लोग देख लीजिए। अब पीछे की साइड से हम ऐसे ही ये 8 फंदे जो हैं इनको सीधा सीधा बनाएंगे, फिर ऊन को अपनी साइड ला के 2 फंदे को हम उतार लेंगे। ये देखिए, ऊन को अपनी साइड लाया, 1 2, दोनों फंदे को उतार लिया। फिर ऊन को हम पीछे ले जाएंगे और यहाँ पे 8 फंदे को हम सीधा सीधा बनाएंगे। 2 3 4 5 6 7 8। उनको अपनी साइड इन दोनों फंदे को उतार लेना है। फिर उनको पीछे ले जाएंगे, 8 फंदे बनाएंगे सीधा सीधा। वो उनको अपनी साइड ये 2 फंदे उतार लिए। तो चलिए ये रो हम ऐसे कंप्लीट कर। देखिए फ्रेंड्स, हम ये फिर से आगे की साइड आ गए हैं। तो फिर से हमने वही रिपीट करना है। अभी हम ये बैगनी वाले फंदे जो उतारे हैं इनको भी हमने नहीं बुनना है फ्रेंड्स। ये दोनों फंदे को हम फिर से ऐसे उतार लेंगे। ठीक, अब यहाँ पे भी हम सीधा सीधा फंदे को बनाएंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 और यहाँ पे इन दोनों फंदे को हमने ऐसे उतार लिया। फिर से देखिए ये फंदे को हम सीधा सीधा 8 फंदे को बनाएंगे, 2 फंदे को उतारेंगे। तो चलिए ये लाइन भी हम ऐसे पूरी कर लेते हैं। आप लोग समझ लीजिए, आगे की साइड से भी हम सीधा सीधा बना रहे हैं, पीछे की साइड से भी सीधा सीधा बनाए थे। और ये जो हमने फंदे उतारे हैं इनको हम बस ऐसे उतारते हुए ही चलेंगे, उनको हमने बनाना नहीं है जब तक हमारी यहाँ पे 10 सिलाई ना हो जाए। ठीक, आगे पीछे यानी उल्टी सीधी लाइन मिला के 10 सिलाई हमारी होनी चाहिए। तो अभी ये देखिए फिर से हमने उतार लिया, बाकी के फंदे 8 फंदे को हम यहाँ पे सीधा सीधा बना रहे हैं। तो चलिए इसको भी हम ऐसे कंप्लीट करते हैं। अब फ्रेंड्स मैं आप लोग को ये बॉर्डर बना के 10 सिलाई की दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, तब मैंने यहाँ पे 10 सिलाइयाँ बुन ली हैं। तो देखिए कितनी खूबसूरत ये बनकर आई हुई है फ्रेंड्स। ये देखिए आप दो कलर कोई सा भी ले सकते हैं। तो कितना प्यारा लग रहा है फ्रेंड्स। इससे आप baby cap, बेबी के लिए स्वेटर या फ्रॉक पे भी ये डिज़ाइन कट कर डाल सकते हैं। बहुत ही अच्छा लगेगा ये जिग जैग पैटर्न फ्रेंड्स। देखिए देखने में जितनी खूबसूरत है फ्रेंड्स, बनाने में उतना ही इजी है। बस आपने ध्यान इतना देना है, 10 के हिसाब से आपने फंदे लेने हैं और उसमें 2 फंदा ज़्यादा डाल लेना है। अगर आप 50 कर रहे हैं तो 52 फंदे, 60 डाल रहे हैं तो 62, 70, 72 कर देंगे। 80 फंदे डाले हैं तो 82। जैसे मैंने यहाँ पे 80 फंदे प्लस 2 किया है तो मेरे टोटल यहाँ पे 82 फंदे हैं। तो ये बहुत ही प्यारा लग रहा है फ्रेंड्स, तो आप लोग ज़रूर इसको ट्राई करें। ये बनाने में बहुत ही ईजी है। अब इसके ऊपर आप जो भी प्रोजेक्ट बनाना, मतलब इसके ऊपर आप मतलब अगर आप कैप बनाना चाहते हैं तो इसके ऊपर आप बनाना शुरू कर दें, क्योंकि इसमें कोई भी फंदा हमारा कम नहीं हुआ है। आप सेकंड कलर लगा के बनाना शुरू कर दें। अगर आप फ्रॉक बनाना चाहते हैं तो जैसे जो भी आप लोग बनाना चाहते हैं इसके ऊपर आप शुरू कर सकते हैं बनाना। इसके पहले मैंने इसी का बॉर्डर बताया था, लेकिन उसमें मैंने फ्रेंड्स देखिए इसमें जो मैंने उल्टा उल्टा ये दोनों साइड से आया है, उसमें ये सीधे के साइड से सीधा था और बैक साइड से उल्टा था। तो वो बॉर्डर भी बहुत प्यारी है, उसको भी मैंने बताया, लेकिन उससे प्यारी ये बॉर्डर बन के आ रही है। देखिए ये देखिए कितनी खूबसूरत है फ्रेंड्स। तो वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.